Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Gensol engineering की ओर से दिसंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज की इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है जो कि कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स है। इनकम 227 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 205.3 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 52 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year की इनकम में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। एक्सपेंसेस 209.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 188.1 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 48.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। यहाँ पे एक्सपेंसेस भी quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 17.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 17.2 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 3.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है अराउंड 22 लैक्स का, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है। नेट प्रॉफिट 12.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 11.3 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में लॉसेस है 1.9 करोड़ का, क्योंकि टैक्सेस बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा 5.6 करोड़ का, इसलिए लॉसेस हुआ था। लेकिन इस बार प्रॉफिट में इंक्रीज हुआ है, तो कह सकते हैं quarter on quarter year on year दोनों की प्रॉफिट में इंप्रूव होता हुआ नजर आ रहा है। ईपीएस 3.49 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। सेगमेंट वाइज बात करेंगे तो EPC, lease, EV manufacturing, solar tracker, others, इन सभी को ऐड करके रेवेन्यू जनरेट हुआ है, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है क्योंकि इनकम प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज किया है। अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 209 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 201.6 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 48.5 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 185.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 180 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 44 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 23.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 21.4 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 4.2 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 17.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 15.6 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 1 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year की प्रॉफिट में इंप्रूव देखने को मिला है। ईपीएस 4.66 रुपीज का है, quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का स्टैंड अलोन हो या कंसोलिडेटेड बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज किया है। तो अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.